उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 1782 अभ्यार्थियों को किये नियुक्ति पत्र वित्रित सभी अभ्यार्थियों का चैन UPPCS, UPSSSC एवं विद्युत चैन आयोग द्वारा किया गया लखनव में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के काफिले को एसकोर्ट कर रही कार हाथसे की हुई शिकार हाथसे में कार सवार 15 लोग घायल, दो घायलों की इलाज के दौरान हुई मौत, एक सिपाही सहित, दो की हालत गंभीर धामपुर में मुरादाबाद मार्ग पर अग्यात वाहन की चपेट में आने से 55 वर्षिय सोमपाल सिह पुत्र मुकंदी सिह की हुई मौत, पुलिस ने कानूनी कार्यवाही की शुरू चांदपुर के फीना में करंट की चपेट में आकर लाइन मैन युवक की हुई मौत, पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा और मामले की चांच में जुटी शेर कोट के हरेवाली तिराहे पर ट्रक और बाइक की हुई टककर, हादसे में बाइक पर सवार युवक की हुई दर्दनाक मौत, युवक की मौत से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल संत निरंकारी सेवा मिशन के द्वारा चांदपुर नगर स्थित तालाब पर चलाया गया सफाई अभियान कि ये कार्यकरम में सैकडो कार्यकरताओं ने सफाई अभियान में लिया भाग नगीना के ग्राम फतेहपुर में दामाद ने बुजर्ग ससुर पर नल की हत्की से हमला करकी हत्या आरोपी दामाद घटना को अंजाम देकर मौके से हुआ फरार पुलिस आरोपी दामाद की तलाश में जुटी अमरोहा पुलिस अधीकशक ने जन्पद के पांच थाना प्रभारी के कार्यक शेत्र में किया फेर बदल पुलिस अधीकशक की इस कार्यवाही से पुलिस महकमे में मचा हड़कम अमरोहा के हसनपुर में काम करके घर लोट रहे बाइक सवार युवक को अग्यात वाहन में मारी टककर बाइक सवार युवक गंभीर रूप से हुआ घायल घायल को अस्पताल में कराया गया भरती घायल की उपचार के दौरान हुई मौत संभल के गांव छाबड़ा के तालाब में तैरता मिला अधेर का शव ग्रामीनों ने गांव के इंदरपाल के रूप में की शव की शिनाख्त पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा मंडल मुरादबाद में पहली बार अभी तक द्यूज चैनल का डिजिटली महाफतार अब आपके मॉबाइल में होगा न्यूज एवं मनोरंजन का अनुखर संसाथ गूगल पिले स्टोर में जाकर अभी तक न्यूज चैनल डाउनलोड करें और अपने मॉबाइल में देखी जन्नल नौलेज पर आधारी जीनियस काउन स्वास से संबंदित कारेकरम, हेल्थ केर, गानों पार आधारी सुनहरे पर अपने मंडल की न्यूज और ठेख सारे मनोरंजन के कारेकरम अपने मॉबाइल में अभी डाउनलोड करें अभी तक न्यूज चैनल